शादी को सात जन्मों का बंधन माना जाता है, लेकिन कई बार ये बंधन सात दिन भी नहीं चल पाता। ऐसे में शादीशुदा जोड़े अदालत का सहारा लेते हैं, लेकिन कानूनी प्रक्रिया में सालों गुजर जाते हैं। ऐसे ही मामलों को जल्दी निपटाने के लिए Kanpur में Lok Adalat आयोजन किया गया। Lok Adalat में कई जोड़े आपसी मतभेद भुलाकर साथ में चले गए। Kanpur कोर्ट में Lok Adalat का आयोजन किया गया। इस बार की Lok Adalat एक मामले में खास रही। शहर की पारिवारिक कोर्ट ने इस मौके पर कई जोड़ों के बीच सुलह समझौता कराया। आजकल सबसे ज्यादा मामले पति पत्नी के बीच तलाक के आते हैं। Lok Adalat में भी दो सौ पचास मुकदमे पंजीकृत हुए थे। इसमें से एक सौ सत्तर मुकदमों का निस्तारण किया गया।
आज Lok Adalat में दो सौ पचास जो है मैट्रिमोनियल केसेस लगाए गए थे, जिसमें कुल एक सौ सत्तर जो है केस जो है डिसाइड हो गए। उनतालीस जो है जोड़ों को एक साथ जो है भेजा गया है, मतलब कि दोनों के मध्य सुलह हो गई, दोनों परिवार एक साथ रहेंगे। दो हज़ार सत्रह के जो है पांच मुकदमे ऐसे थे जो कि पुराने वाद थे, उनका निस्तारण।
सर, Lok Adalat से लोगों को, आम लोगों को कितनी राहत मिल जाती है, क्योंकि ताकि उन्हें चक्कर नहीं लगाने पड़ते?
Lok Adalat का एक सबसे महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट ये है कि अगर Lok Adalat में कोई मुकदमा डिसाइड होता है तो उसकी अपील वगैरह नहीं होती, कोई खर्च नहीं है। आप एक एप्लीकेशन देकर अपने मुकदमों को जो है निस्तारित करा सकते हैं।
ठीक।
सर, किस तरीके का डिस्प्यूट था इन दोनों के बीच में?
मैट्रिमोनियल केसेस में डिस्प्यूट तरह तरह के होते हैं। वो फैक्ट, पारिवारिक दृष्टिकोण, उनका रहन सहन, खान पान, उनकी आमदनी, आय के क्या साधन है, उनके पारिवारिक परिवेश क्या है, ये सब महत्वपूर्ण होता है।
Lok Adalat में शादीशुदा जोड़ों को एक बार फिर शादी करने का एहसास हुआ। शादी के कुछ समय बाद ही आपसी मतभेद हो गया और बात तलाक तक पहुंच गई। कई बार कारण बड़े भी होते हैं, लेकिन ज्यादातर मामलों में छोटी बातों पर आपसी मतभेद हो जाते हैं। गुस्से में तलाक की दहलीज तक पहुंचे मामलों को आपसी सुलह समझौते से Lok Adalat में निस्तारित किया जाता है। Lok Adalat में उनतीस जोड़ों ने एक दूसरे को एक बार फिर varmala पहनाई और एक दूसरे के साथ जीने मरने की कसम खाई। Lok Adalat की सबसे खास बात ये भी होती है कि यहाँ निस्तारित किए गए मामलों की अपील भी नहीं होती।
शादी सात जन्मों का रिश्ता माना जाता है, लेकिन कई बार बहुत ही कम समय में पति पत्नी के बीच में अलगाव हो जाता है और फिर ये पूरा मामला पहुंच जाता है कोर्ट। लेकिन वहां पर Lok Adalat के माध्यम से इस बात की पहल की जाती है कि दोनों के बीच में समझौता हो जाए और दोनों खुशी-खुशी अपने घर चले जाएं। कैमरामैन शारिक खान के साथ अनुराग अग्रवाल, टीवी नाइन, Kanpur.